Good morning kids, welcome to Kids R Us. हम इंग्लिश ग्रामर पढ़ रहे थे, उसमें हमने लास्ट में प्रेजेंट टेंस के बारे में सीखा था, सिंपल प्रेजेंट टेंस के बारे में सीखा था। आज हम Past tense के बारे में सीखेंगे, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। Tenses, the type of tenses. तो हमें पता ही है कि main three types of tenses होते हैं, present tense, past tense and future tense. तो लास्ट में हमने जो प्रेजेंट टेंस के बारे में पढ़ा था, उसके बाद आज हम Past tense के बारे में पढ़ेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Past tense क्या होता है? अन एक्शन वर्ड यानी कि verb which indicates what happened in the past. ऐसा वर्ब जिससे हमें पता चले कि पास्ट में क्या हो चुका है, यानी कि जो क्रिया ख़त्म हो चुकी है उसके बारे में हमें पता चलता है जिस वर्ब से, वो है Past tense का वर्ब, ठीक है। तो वो जो सेंटेंस होता है उसमें सब्जेक्ट होता है, वर्ब होता है और ऑब्जेक्ट होता है। तो वर्ब भी कैसा होता है जिससे हमें पता चले कि यह क्रिया हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Past tense के यहाँ पे थोड़े उदाहरण दिए हुए हैं, वो मैं रीड करती हूँ। I played with my friends yesterday, यानी कि मैं अपने दोस्तों के साथ कल खेल रहा था या तो खेल रही थी। Then he ate pizza last night, कल रात उसने पिज़्ज़ा खाए थे। Ron went to the garden, Ron जो है वो गार्डन गया था। Kids jump in the garden, यानी कि बच्चे जो है, बच्चे वो प्लेग्राउंड में कूदे, उन्होंने जंप किया। ओके, तो ये जो है played, ate, went and jump, वो जो है वो वर्ब है Past tense के है। वो कैसे पता चला? क्योंकि या तो वर्ब जो है मेन वर्ब उसके पीछे ईडी या तो डी लगता है, ठीक है। और हम आगे बढ़ते हैं। Past tense, some verbs end with D और ईडी। यहाँ पे देखिए Ron played in the garden, तो प्ले जो है वो मेन वर्ब है और उसके पीछे ईडी लगा, उसके ऊपर से पता चलता है कि रोन जो है वो गार्डन में खेल रहा था। ओके, अब peacock dance in the rain, जो पिकॉक है वो बरसात में नहा रहा था। तो ये जो था वर्ड है, वो क्या पता चलता है उससे कि वो हमारी जो क्रिया है वो ख़त्म हो चुकी है। वैसे ही यहाँ पे डांस लिखा हुआ है तो यहाँ पे डांस के पीछे डी लिखा हुआ है। तो यह डी या तो ई डी प्रत्यय जो है, उससे हमें पता चलता है कि यह जो वर्ब है वो पास्ट टेंस का है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Now past tense past tense के अंदर नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनाएँ? अगर मैं खेल नहीं रहा हूँ या तो मैं खा नहीं रहा हूँ तो वो मैं कैसे बताऊँगा? तो कैसे बताऊँगी? तो प्लेड तो डिड नॉट प्ले समझ में आया? यहाँ पे प्लेड वाला जो वर्ब है, वो है, उसका नेगेटिव सेंटेंस बनाना है तो क्या आएगा? डिड नॉट प्ले यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे डिड है नॉट है और प्लेड का प्ले हो गया, यानी कि प्ले जो मेन वर्ब है, वो लगेगा। रेन रेन जो है वो पास्ट टेंस बताता है तो उसका नेगेटिव सेंटेंस जब हम फॉर्म करेंगे तो कैसे बनाएँगे? डिड नॉट रन करेंगे। फिर वेंट आएगा तो वेंट यानी जाना तो यहाँ पे अगर नेगेटिव सेंटेंस हमें फॉर्म करना है तो क्या करेंगे? डिड नॉट और गो लगाएँगे। यहाँ देखिए, एक सेंटेंस दिया हुआ है Ron played in the garden तो उसका नेगेटिव सेंटेंस क्या बनेगा? सब्जेक्ट का सब्जेक्ट वही रहेगा। वर्ब जो है उसमें डिड नॉट प्ले हो जाएगा। प्लेड का क्या हो जाएगा? प्ले हो जाएगा। और फिर ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट वापस लग जाएगा, ठीक है? तो Ron played in the garden का नेगेटिव सेंटेंस क्या बनेगा? Ron did not play in the garden ठीक है? यहाँ पे हमें कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं, ओके? ये आपको नोटबुक में लिखने हैं और जो भी पास्ट टेंस इंडिकेट करता है वर्ब, वो वर्ब के नीचे आपको अंडरलाइन करनी है। I drew a picture at home yesterday. Drew यानी हमने, मैंने ड्रॉ किया, ओके? तो ड्रू यानी ड्रॉ किया, ऑलरेडी ये क्रिया हो चुकी है, तो ड्रॉ यानी कर रहे हो। डी आर ए डब्ल्यू जो है वो मेन वर्ब है, उसका पास्ट टेंस क्या हुआ? D R E W drew हुआ, ठीक है? तो हम यहाँ पे ड्रू के नीचे अंडरलाइन करेंगे। वैसे ही आपको सभी सेंटेंस लिखने हैं और फिर बाद में उस जो भी वर्ब है जो पास्ट टेंस को इंडिकेट करते हैं वो वर्ब के नीचे आपको अंडरलाइन करनी है। Okay, thank you, bye.